हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिनका Partner उनको छोड़ के चला जाता है, या उनका अपने Partner से ब्रेकअप हो जाता है, या उनका Partner उनसे ये बोल देता है कि अब उस उनके इसके मन में उसके लिए कोई फीलिंग्स नहीं है। तो ऐसे में क्या करते हैं आप लोग, ज़्यादातर उनके पीछे पीछे जाते हैं, उनसे अपने प्यार की भीख मांगते हैं, रोते हैं, हाथ पाँव जोड़ते हैं, पर ऐसा करने से कुछ नहीं होने वाला। आपको ये सच स्वीकार करना पड़ेगा कि आपके Partner ने आपको छोड़ दिया है, अब वो आपकी लाइफ पे नहीं है। इस सच को स्वीकार जितनी जल्दी आप कर लेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। और अगर आप ये जरा सा भी ये बात चाहते हैं कि आपके Partner को कभी ये एहसास हो कि उसने किसे खोया है, उसने अपनी लाइफ में बहुत कुछ खो दिया है, उसे इस गलती का एहसास हो, तो आपको थोड़ा मैच्योरिटी से काम लेना होगा। क्योंकि ज़्यादातर लोग ऐसा करते हैं कि जब उनका Partner उन्हें छोड़ देता है तो उन्हें बार बार फ़ोन करते हैं, बार बार उनसे बोलते हैं कि मुझे मत छोड़ो, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह पाऊँगा या नहीं रह पाऊँगी, तुम्हारे बगैर मर जाऊँगी। ये सब मत करें, ऐसा करने से कुछ भी नहीं होने वाला। और जब आप ये सब करने से आपका Partner से उधर से रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, वो कुछ भी आपके साथ ऐसे आपको रिस्पॉन्स नहीं देता है, दोबारा वापस नहीं आता है, तो आप उनसे नफरत करने लगते हैं, आप उनसे नफरत करने लगते हैं और बदला लेने की सोचने लगते हैं। लेकिन यहाँ अगर आप चाहते हैं कि सच में आपके Partner को कभी ये एहसास हो कि उसने अपनी लाइफ में बहुत कुछ खो दिया है, उसे आपको छोड़ने का अफसोस हो, तो आपको बदला नहीं बल्कि बदलाव लाने की ज़रूरत है। तो बदला लेने के बारे में ना सोचिए, बल्कि बदलाव लाइए, चेंज करिए, और जिस जिससे आपका Partner को हंड्रेड परसेंट कभी ना कभी अफसोस ज़रूर होगा कि उसने अपनी लाइफ में बहुत कुछ खो दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ ये बदलाव कैसे लाने हैं। तो सबसे पहला चेंज, सबसे पहला चेंज आपको अपनी सोच में लाना है। जब आपका Partner आपको अपने ब्रेकअप के बारे में बताए, आपसे ये कहे कि वो आपको छोड़ के जाने वाला है, तो उसके इस डिसीजन को आप चुप्पी साइलेंटली एक्सेप्ट कर लीजिए, बिना किसी सवाल को पूछे हुए। क्योंकि अगर आपसे कोई सवाल पूछते हैं या कोई आर्ग्यूमेंट करते हैं या उससे कारण जानना चाहते हैं या उससे भीख मांगते हैं प्यार की अपने, या उससे कहते हैं कि ऐसा मत करो, तो कोई फ़ायदा नहीं। क्योंकि जो वो आज कर रहा है वो वो बहुत पहले से सोच के रखा है उसने, बस वो डिसीजन आज आपको सुना रहा है। ये डिसीजन उसका आज का तुरंत का लिया हुआ नहीं है, ये बात उसने बहुत पहले से सोच के रखी है, बस वो आज आपको बता रहा है। इसलिए आपकी लड़ाई झगड़ा करने से, आपके माफ़ी मांगने से कुछ भी नहीं होने वाला, इसलिए ऐसा कुछ भी ना करें और उसके डिसीजन को वैसे ही एक्सेप्ट कर लें, बिना कुछ कहे, बिना कोई सवाल पूछे। क्योंकि ये चुप्पी, ये वो, ये चुप्पी उसे बहुत चुभेगी, क्योंकि वो सच में उम्मीद कर रहा था कि वो आप उससे लड़ाई झगड़ा करोगे, सब पूछोगे, उसके पीछे पीछे आओगे, और जब आप ऐसा कुछ भी नहीं करोगे, उसके डिसीजन को वैसे ही एक्सेप्ट कर लोगे, तो ये चुप्पी उसे बहुत चुभेगी। तो ये चुप्पी वो काम कर जाएगी जो आपके हज़ार वर्ड भी नहीं कर पाएंगे। ये चुप्पी उसे लाइफ टाइम चुभती रहेगी। वो जान, कारण जानना चाहेगा कि आपने कुछ पूछा क्यों नहीं, आपने कोई उससे सवाल क्यों नहीं पूछा, क्यों नहीं जानने की कोशिश की। तो ये चुप्पी वो काम कर जाएगी जो आपके हज़ार वर्ड भी नहीं कर पाएंगे। और ये बात भी ध्यान रखना है कि वो सच में इंसान आपसे, उसके मन में शायद सच में आपके लिए फीलिंग्स नहीं थी। अगर ज़रा भी फीलिंग्स होती उसके मन में तो वो आपको इस तरह तकलीफ में छोड़ के नहीं जाता।
दूसरा बदलाव आपको ये लाना है कि आपको अपने ऊपर ध्यान देना है। आपको अपने आप को कैसे भी खुश रखना है, अपडेट रखना है, अपने फ्यूचर के गोल बनाने हैं, उस पर फोकस करना है। बहुत टाइम आपने किसी और को दे लिया, बहुत रो लिए, बहुत उसके पीछे पीछे जा लिए। अब थोड़ा समय अपने लिए भी निकालें, अपना फ्यूचर का गोल बनाइए, उस पर फोकस करें। आपको अपने आप को कुछ इस तरह से चेंज करना है कि जब वो इंसान आपको मिले तो उसे अपने डिसीजन पे पछतावा हो कि उसने किस किसे छोड़ दिया, उसने बहुत कुछ खो दिया। आपको कुछ अपने आप को ऐसे चेंज करना है, जैसे कि अपने अपना पूरा गेटअप चेंज करें, अपने आप को अपडेट करें, अपने आप को समय के हिसाब से ढालें और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपने आप को खुश रखें। आपको वो सारे काम करने हैं जो आपको खुशी देते हैं, आपको अंदर से अंदर से मन मन को खुश रखते हैं। जैसे आप अपने फैमिली के साथ समय बिताइए, आप अपने नए नए दोस्त बनाइए, अपना दायरा बनाइए। आप अभी तक एक इंसान के साथ रहे थे, उसी के बारे में सोचते थे, उसी के बारे में कुछ करते थे। अब आपको उसकी दुनिया से बाहर आके अपने बारे में सोचना है, अपने लिए जीना है। तो सबसे बड़ा ये बदलाव है कि आपको अपने लिए जीना है, अपने आप को खुश रखना है और अपने फ्यूचर का गोल बनाना है। जब अपने आप को अपडेट करें कि वो इंसान जब देखे तो उसे अपने डिसीजन पे पछतावा हो। तीसरा तीसरा ज़्यादातर लोग ऐसे करते हैं कि अपने एक्स गर्लफ्रेंड या एक्स बॉयफ्रेंड को जलाने के लिए आप ऐसे ही किसी को गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बना लेते हैं कि इससे आपके एक्स गर्लफ्रेंड आप उसके साथ देखेगा तो उसे जलन होगी, वो जेलस फील करेगा। पर ऐसा आपको नहीं करना। आपको यहाँ मैच्योरिटी से काम लेना है, आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, आपको सही समय और सही इंसान का वेट करना है। आपकी लाइफ में यकीन मानिए, आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान आएगा जो आपको प्यार करेगा, आपको समझेगा। क्योंकि अगर आप जल्दबाजी में कोई भी किसी को भी ऐसे अपना गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बना लेते हैं, किसी को लाइफ पार्टनर चुन लेते हैं, तो आपका जो एक्स पार्टनर है वो आपके ऊपर हंसेगा कि आपको तो लोगों को जानना और समझना भी नहीं आता। इसलिए सही समय और सही इंसान का वेट करें। यकीन मानिए आपकी लाइफ में ज़रूर आएगा, क्योंकि भगवान ने हर एक के लिए किसी ना किसी को बनाया है। इसलिए आप बिल्कुल भी इस काम में जल्दबाजी ना करें, किसी और को जलाने के लिए अपनी लाइफ के साथ खिलवाड़ ना करें। तो फ्रेंड, ये सब करने के लिए आपको थोड़ा मैच्योर बनना पड़ेगा, आपको थोड़ा मैच्योरिटी से काम लेना होगा, समझदारी से काम लेना होगा, क्योंकि आपको उसके पीछे भागना बंद करना पड़ेगा। क्योंकि आप ये समझिए कि आपने कुछ भी नहीं खोया उससे ब्रेकअप के बाद या उसके छोड़ने के बाद आपने कुछ भी नहीं खोया। खोया तो उस इंसान ने, क्योंकि आप तो उसे प्यार करते थे, इसलिए उसने एक ऐसे इंसान को खो दिया जो उसे बहुत प्यार करता था, पर आपने कुछ नहीं खोया। इसलिए ये जब भी वो इंसान आपकी लाइफ में दोबारा देखने की कोशिश करेगा, जानने की कोशिश करेगा आप अपनी लाइफ में कहाँ हो, और पक्का यकीन मानिए वो जानने की कोशिश ज़रूर करेगा। और जब आपको अपनी लाइफ को ऐसे मैच्योरिटी से, ऐसे समझदारी से जीते हुए देखेगा, हैंडल करते हुए देखेगा, तो उसे पछतावा होगा, उसे पक्का अफसोस होगा कि उसने अपनी लाइफ में बहुत कुछ खो दिया है जो अब उसे शायद दोबारा नहीं मिलने वाला। इसलिए ये आपको थोड़ा मैच्योरिटी, थोड़ा समझदारी से काम लेना होगा। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह love loveadvice, love tips और moyivational वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।